आप सबका फिर से स्वागत है मेरे YouTube के इस नए वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एसबीआई के बारे में। एसबीआई में आपको मैं कुछ प्रॉब्लम होते हैं जिनको मैं ऑनलाइन सॉल्व करना सिखाऊंगा। <clears throat> पहला प्रॉब्लम मान के चलिए आपका ब्रांच में आपने एप्लीकेशन दे दिया है अकाउंट ट्रांसफ़र करने के लिए, लेकिन वो लेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आपको बार बार टाल रहे हैं उसके लिए। और बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो हम करवाने जाते हैं ब्रांच में, लेकिन वो बार बार हमें टालते रहते हैं, कभी ये डॉक्यूमेंट्स कभी वो डॉक्यूमेंट्स, मतलब सारा चीज़ रहता है लेकिन उसके बावजूद भी वो हमें घुमाते रहते हैं। तो ब्रांच के खिलाफ कैसे कंप्लेन कर सकते हैं आप, फिर ब्रांच वाले जो भी आपका बात तुरंत मानेंगे। और बहुत सारे जैसे ऑनलाइन फ्रॉड हो गया आपके साथ, तो उसके लिए भी <clears throat> हर कस्टमर को जितना जल्दी हो सके <clears throat> branch को इन्फॉर्म करना रहता है, तो उसको भी आप ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हैं। और बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो इनको आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं और ऑनलाइन भी करते हैं। तो बहुतों का मन रहता है कि क्यों ना हम घर बैठे ही कर लें, ब्रांच में क्यों जाकर अपना टाइम बर्बाद करें, क्योंकि लंबा भीड़ रहता है तो थोड़ा टाइम लग जाता है। तो जितने भी प्रॉब्लम हो सके इस वीडियो में मैं कवर करने की कोशिश करूंगा और आपको बताऊंगा कौन से प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। अभी मैं किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम के बारे में यहाँ नहीं बात करने वाला हूँ, क्योंकि अगर वैसा कोई प्रॉब्लम आपका होगा तो आप कमेंट में लिखिएगा तो मैं उसके लिए वीडियो बना दूंगा। लेकिन अभी फिलहाल जनरली बात करने वाले हैं कि किस प्रॉब्लम के लिए कैसे कैसे आपको क्या करना है। तो सबसे पहले आपको अपना कोई भी एक जो वेब ब्राउजर होता है उसको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको SBI लिख के सर्च कर देना है। SBI SBI लिख के सर्च करने के बाद आपका जो रिजल्ट आएगा उसमें आपको S B I dot co dot in में जाना है। पहले वाला वेबसाइट में नहीं जाना आपको, वो नेट बैंकिंग वगैरह के लिए रहता है। यहाँ आने के बाद आपको यहाँ पे कस्टमर केयर वाले ऑप्शन में जाना है। उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर your complain में जाना है और ये एक ऑप्शन होता है जिसमें आप अनऑथराइज ट्रांजैक्शन के लिए कर सकते हैं, मतलब आपके साथ किसी तरह का फ्रॉड हो गया है तो ये ऑप्शन में, ये ऑप्शन के साथ तभी आप जाए जब आपके साथ सच में ऑनलाइन फ्रॉड हुआ हो, अन्यथा नहीं जाए। या मतलब किसी तरह का ऐसा पैसा कटा है जो आपने आपने नहीं किया, बस कट गया वो, चाहे जैसे भी कटा, तब आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ये ऑप्शन आपको इसके अंदर भी मिलेगा, तभी फिलहाल हम लोग इसी के अंदर चलते हैं। यहाँ पे सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन मिलता है तो सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको नौ ऑप्शन मिल रहे हैं। इन नौ ऑप्शन में अगर आप SBI के कस्टमर हैं तो आपको ये फर्स्ट वाला आपको सेलेक्ट करना है, ये सब दूसरे दूसरे के लिए। यहाँ पे आपको पर्सनल सेगमेंट इंडिविजुअल कस्टमर पे सेलेक्ट करना है, उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। इस बात का ध्यान रखिए, अगर आप कोई भी चीज़ <clears throat> online कंप्लेन करने जा रहे हैं SBI में तो आपके अकाउंट में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर का होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में OTP आएगा तभी आप कर पाएंगे। अगर आपके अकाउंट में रजिस्टर मोबाइल नंबर नहीं है तो आप ये चीज़ नहीं कर पाइएगा। तो आपके मोबाइल अकाउंट में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मैं अपना अकाउंट नंबर डाल लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं जो कैप्चा दिख रहा है आपको उसको फिल कर लेता हूँ। यहाँ पे सेंड OTP पे क्लिक करता हूँ और कैप्चा गलत हो गया तो मैं फिर से अकाउंट नंबर डाल लेता हूँ।
हो जाता है कभी कभार गलती। और यहाँ पे सेंड ओटीपी फिर से क्लिक करना है। अब कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, चलिए फिर से मैं यहाँ ट्राई करता हूँ। और फिर से यहाँ आपको जो कैप्चा दिख रहा है उसको आपको जैसे दिख रहा है वैसे ही भर देना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी में एक ओटीपी जाएगा। आप देख सकते हैं मेरा ओटीपी आ, आ गया है। और अगर आप भी चाहते हैं कि <clears throat> आपके मोबाइल में जो ओटीपी आए आपके कंप्यूटर में ऐसे ही आए, तो आपको इस सेटअप को देखने के लिए कैसे आ रहा है, क्यों आ रहा है, इसके मैंने पूरा डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जो आई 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 में बटन में डाल दिया है, तो उसको वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं, अपने कंप्यूटर के साथ सेटअप कर सकते हैं। इस तरह से आपको ओटीपी आपके कंप्यूटर में रिसीव हो जाएगा। और यहाँ पे वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करें। उसके बाद अब यहाँ से जो भी मांजरा होता है वो स्टार्ट होता है। <clears throat> जैसे आपको लोन से रिलेटेड किसी तरह का प्रॉब्लम है तो आपको एडवांस में जाना है। उसके बाद आपको यहाँ कैटेगरी में जाना है, आप किस तरह के लोन में आपको प्रॉब्लम है आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद जो भी प्रॉब्लम हो रहा है, आ, इसमें डिले हो रहा है या चार्ज ज़्यादा लग रहा है या कुछ भी इंटरेस्ट रेट ख़राब है, जो भी प्रॉब्लम हो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको स्टेप बाय स्टेप सेलेक्ट करना है। लोन के लिए आपको यहाँ जाना है एडवांस में। उसके बाद जिस तरह का लोन हो आपका उसमें आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको जो प्रॉब्लम हो रही है, सॉरी यहाँ पे नहीं, मतलब कोई भी एक लोन ले लेते हैं। उसके बाद जो आपको प्रॉब्लम हो रही है उस प्रॉब्लम को यहाँ पे आपको ढूंढना है, समझे। ढूंढने के बाद फिर आपको प्रॉब्लम सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको जो भी असुविधा हो रही है आपको हिंदी या इंग्लिश में जैसे आप चाहें इसमें टाइप करके सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करते ही आपको एक आ, इसका रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, आ, जिस नंबर से आप अपने प्रॉब्लम को ट्रैक कर पाइएगा कि वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। और बहुत बार ऐसा रहता है कि उधर से कॉल आ जाता है, तो आप इसे ठीक कर सकते हैं लोन रिलेटेड प्रॉब्लम से। उसके बाद ये एसबीआई का ऐप है यूपीआई वाला, इसमें प्रॉब्लम है तो आपको इसमें सेलेक्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद आ जाते हैं डिपॉजिट। अभी डिपॉजिट में क्या है कि मान के चलिए आप अपना अकाउंट को ट्रांसफर करने के लिए रिक्वेस्ट दे चुके हैं, लेकिन फिर भी वो डिले कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको डिपॉजिट सेलेक्ट करना है। डिपॉजिट के बाद यहाँ पे ट्रांसफर अकाउंट को क्लिक करना है, या अकाउंट ओपनिंग में भी आपको दिक्कत हो रही है तो आपको यही सेलेक्ट करना है और यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग में जाना है। और उसके बाद आपको जो यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है उसके अनुसार आपको यहाँ पे डिटेल फिल करना है, समझ गए ना। मान के चलिए आपका एक अकाउंट है और <clears throat> डिपॉजिट अकाउंट ओपनिंग करने जा रहे हैं लेकिन नहीं हो रहा, आपका केवाईसी कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। और आपका अकाउंट ट्रांसफर करना है तो अकाउंट ट्रांसफर पे जाके सेलेक्ट करना है। और यहाँ से आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है, अकाउंट ओपन आफ्टर जो भी प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पे देख के आपके प्रॉब्लम के अनुसार यहाँ पे सेलेक्ट करना है आपको और अपना डिटेल डालना है। फिर यहाँ पे आपको जो भी प्रॉब्लम हो रहा है उसको लिखना है, फिर सबमिट करना है। उसके बाद आपको मान के चलिए जनरल बैंकिंग सर्विसेज में देखते क्या है।
इस पर अगर ब्रांच रिलेटेड किसी तरह का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप ब्रांच रिलेटेड में जा सकते हैं। जैसे ब्रांच में देखिए क्या क्या, मतलब ब्रांच के खिलाफ आप क्या क्या कंप्लेन कर सकते हैं। जैसे ब्रांच में अगर स्टाफ नहीं है उसके लिए <clears throat> कंप्लेन कर सकते हैं। अगर ब्रांच में जो भी आप काम कराने जा रहे हैं वो चीज़ उनको पता नहीं है उसके लिए कंप्लेन कर सकते हैं। जो भी यहाँ पे बहुत सारे प्रॉब्लम है, तो आप जो भी प्रॉब्लम आपके साथ हो रहा है, जो भी मैच करे आपके साथ, उसके साथ आपको जाना है। फिर यहाँ पे आपको जो प्रॉब्लम हो रही है 500 शब्दों में लिखना है, फिर सबमिट पे क्लिक करना है, आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, फिर उसको ट्रैक करते रहना, जल्द से ही जल्द आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। <clears throat> उसके बाद यहाँ पे और भी बहुत सारे प्रॉब्लम है, कैश रिलेटेड प्रॉब्लम है, या आपका चार्ज अकाउंट में ज़्यादा लग गया है, चेक रिलेटेड प्रॉब्लम है, सब्सिडी, जैसे बहुत का होता है ना अकाउंट सीडेड होता है लेकिन उनका सब्सिडी नहीं आता अकाउंट में, तो ये उसके लिए। ऑपरेशन ऑफ अकाउंट, अकाउंट में कुछ काम नहीं हो रहा तो उसके लिए, मतलब यहाँ सारा आपको जो प्रॉब्लम मैच करे उसके अनुसार आपको क्लिक करना है। उसके बाद आते हैं यहाँ पे general scheme, government scheme sorry, तो गवर्नमेंट स्कीम में यहाँ पे देख सकते हैं तीन चार स्कीम है। ये स्कीम से कोई प्रॉब्लम होगा तो आपको सेलेक्ट करना है इस पर। और उसके बाद एनआरआई सर्विस जो हम लोग के लिए है ही नहीं। उसके बाद इंटरनेट टेक्नोलॉजी, मान के चलिए आप इंटरनेट चला रहे हैं उसमें आपको कुछ असुविधा हो रही है तो उसके लिए यहाँ पे अगर आपको अकाउंट मतलब अकाउंट में कुछ दिख नहीं रहा है, अकाउंट नंबर नहीं दिख रहा है या कुछ भी प्रॉब्लम है तो उसके लिए अकाउंट इन्फॉर्मेशन में जाना है। बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड जो रहता है या इस सब में कुछ प्रॉब्लम है तो यहाँ जाना है। बैंकिंग रिक्वेस्ट, मतलब जो भी प्रॉब्लम हो उसके अनुसार आपको सेलेक्ट करना है। और सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको ये नेचर ऑफ कंप्लेन और रिक्वेस्ट में जाना है, फिर उसके अनुसार जो प्रॉब्लम होगा आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, फिर आपको देना। बस जनरली यही करना है, आपको अपने जो भी प्रॉब्लम हो रहा है जिस चीज़ में उसको सेलेक्ट करना है, उसके साथ उनके प्रॉब्लम को सेलेक्ट करना है और फिर उसमें जो भी 500 वर्ड दिया है उसमें टाइप करना है। अब देखिए आपके साथ योनो लाइट भी चलता है, आपके पास योनो भी चलता है, तो ये दोनों अलग अलग है। अगर आपको योनो लाइट ऐप में प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको यहाँ पे योनो लाइट सेलेक्ट करना है, और आपको योनो ऐप में प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको इसमें सेलेक्ट करना है। कभी भी अगर आपको <clears throat> योनो में सिर्फ प्रॉब्लम है तो योनो लाइट सेलेक्ट करके नहीं कीजिएगा, क्योंकि मैंने एक बार करके देखा था, ये लोग बोलता है ये करो वो करो, तो आपको जो प्रॉब्लम रहे सही सही सेलेक्ट करना और करना है। और ये जो अनऑथराइज ट्रांजेक्शन है ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस ऑप्शन का आपको इस्तेमाल तब करना है जब आपके अकाउंट में किसी तरह का फ्रॉड हो चुका है, चाहे वो यूपीआई के थ्रू हो, मतलब फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, जितने भी ये यूपीआई ऐप है इनसे हो, या नेट बैंकिंग के थ्रू हो, या एटीएम के थ्रू हो, तो उन सब में जिस तरह से आपके साथ फ्रॉड वाला ट्रांजेक्शन हुआ है उसके लिए यूज करना है। और अगर ये सब नहीं हुआ है तो नहीं यूज करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा लंबा लिस्ट है, एटीएम के साथ हुआ है, <clears throat> मतलब एटीएम कार्ड से हुआ है तो यहाँ पे कर सकते हैं। मोबाइल बैंकिंग से है, पीजी ऑथराइजेशन, ई पॉस मशीन जो हम लोग सामान खरीदने जाते हैं, प्रीपेड कार्ड के रिलेटेड है, रिटेल जो भी आईडी होता है उनके द्वारा है, या यूपीआई, मतलब आपके साथ अगर फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम ये सब में हो तो आपको यूपीआई ट्रांजेक्शन के थ्रू जाना है। ओके, और उसके बाद यहाँ पे आपको ये चीज़ सेलेक्ट करना है। मान के चलिए आपके साथ किसी तरह का फ्रॉड हो चुका है, पेटीएम, फ़ोनपे या किस तरह किसी ने कॉल किया, आपको मांगा, आपने सारा चीज़ दे दिया, या उसने पिन डालने बोला, आपको पिन डाल दिया, पैसे कट गए, तो आपको एक बार साइबर क्राइम पे कंप्लेन करना है। जो मैंने वीडियो बनाया उसका भी लिंक मैंने आई बटन में डाल दिया, तो उसको भी देख ले। उसको जैसे करें उसके बाद इसको करना है, अनऑथराइज ट्रांजेक्शन यूपीआई सेलेक्ट करना है यहाँ पे। उसके बाद जिस डेट को हुआ उस डेट को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपका मान के चलिए दो बार आपका पैसा कटा है तो पहले यहाँ पे एक बार डालें। उसके बाद यहाँ पे आपको यूटीआर नंबर डालना है, जो मैंने आपको बताया था यूटीआर नंबर कहाँ मिलता है आपको। तो आप अगर फ़ोनपे में आपको प्रॉब्लम किया है ये चीज़, अगर या मतलब जो भी फ्रॉड ट्रांजेक्शन हुआ है तो आप फ़ोनपे में जाएं, जहाँ पे ट्रांजेक्शन हुआ उस ट्रांजेक्शन को क्लिक करें, वहाँ पे आपको यूटीआर नंबर दिख जाएगा। उसके बाद वहाँ पे इसको फिल कर देना है जो भी आपका यूटीआर नंबर है। उसके बाद मान के चलिए आपके पास तीन बार आपके साथ फ्रॉड हुआ, तीन बार फ्रॉड ट्रांजेक्शन हो गया, तो यहाँ पे ऐड पे क्लिक करें, ये देखिए पहला हो गया। उसके बाद फिर से दूसरा में आपको जितना कटा है, अभी मैं ऐसे ही डाल रहा हूँ, और फिर यहाँ पे आपका जो यूटीआर नंबर याद रखिए, जितना अमाउंट और यूटीआर ये दोनों सेम ट्रांजैक्शन को, ऐसा ना हो कि आपका बारह सौ रुपया जिसमें कटा है उसका यूटीआर नंबर आप पैंतालीस सौ वाला में डाल दे रहे हैं, तो ये चीज़ का ध्यान रखें, जिसका जिस अमाउंट का डाल रहे हैं उसी का यूटीआर नंबर डालें ताकि बैंक वेरीफाई करके जो भी करना वो कर पाए। फिर आपको प्लस क्लिक करना है, फिर से आपको मतलब जितना बार आपको कटा है उतना बार प्लस करके डाल सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको पाँच सौ शब्दों में जो लिखना रहता है, जो आपके साथ हुआ या क्या प्रॉब्लम है उसको लिख कर यहाँ पे सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपको फिर वही रेफरेंस नंबर मिलेगा, जिससे आप कॉल करके भी पता कर सकते हैं या फिर वेबसाइट में भी जाके चेक कर सकते हैं कि आपका मतलब क्या स्टेटस है, प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ, कितना टाइम लगेगा, कितना टाइम लगेगा ये नहीं पता चलेगा, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ ये चीज़ है। और बहुत बार में ये होता है कि उधर से ही कॉल आ जाता है कि आपके साथ क्या हुआ है नहीं हुआ है। मतलब जब आप यहाँ पे कंप्लेन कीजिएगा ना तो आपका वैल्यू आईएएस के बराबर रहेगा, लेकिन अगर आप ब्रांच में गए तो वो आईएएस का फीलिंग लेते हैं और हम लोग को लगता है कौन सा बेगरिया आदमी आ गया, हम लोग का कोई वैल्यू ही नहीं, ऐसा लगता है। तो कभी अगर ब्रांच आप जाते हैं और आपका कोई भी प्रॉब्लम और आप बोल रहे हैं लेकिन वो नहीं मान रहे हैं, तो आप ऑनलाइन कंप्लेन करें, वो मानेंगे मानेंगे, क्योंकि फिर उनको झुकना ही पड़ता है। जब ऊपर से दबाव आता है तो वो करते ही हैं। तो अगर जब भी ऑफलाइन ब्रांच जाते हैं और उसमें कोई नहीं मानता है तो आप ऑनलाइन कंप्लेन करें और सारा डिटेल देख के भरें। आपको दिखा दिया मैंने यहाँ पे कितने सारे <coughs> मतलब इसकी लिस्ट है, तो जो भी प्रॉब्लम हो अपने प्रॉब्लम के अनुसार सही सही सेलेक्ट करें। और आपको कोई प्रॉब्लम हो स्पेसिफिक में तो आप बताएं, मैं उसके रिगार्डिंग वीडियो बना के आपको कैसे कंप्लेन करना है वो मैं बता दूंगा। फिलहाल इसमें मैं ये जनरल बना रहा हूँ और इसमें सारी चीज़ की जानकारी दे रहा हूँ थोड़ा थोड़ा कि किसमें क्या है, आपको कैसे कंप्लेन करना है और जो भी प्रॉब्लम है आपको इसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। मैक्सिमम टाइम में आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। बहुत और बहुत रेयर केस में होता है कि आपको ब्रांच जाना पड़ता है, और ब्रांच जाना भी पड़ेगा तो आपका काम होगा, क्योंकि प्रेशर ऊपर से पड़ा है वो लोग पर, वो लोग मानेगा। जब हम लोग बोलते हैं तो वो लोग भी इतना वैल्यू नहीं देता, लेकिन जब इधर से प्रेशर पड़ता है ना, मानता ही है। तो इस वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि मैं आपकी मदद कर पाया हूँ और जो भी एसबीआई से आपको प्रॉब्लम होगा तो आप इस तरीके से सॉल्व कर पाएंगे अपने एसबीआई अकाउंट में प्रॉब्लम जो भी होगा उसको। और इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगता है तो हमारे Channel को लाइक शेयर सपोर्ट करें, मतलब शेयर करें, Subscribe करें, जितना मैक्सिमम हो सके दूसरे से भी करवाएं। और वीडियो में बने रहें, हमेशा देखें, नए नए चीज़ आते रहते हैं। और तब लेते हैं विदा, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद।